Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ Nivea deodorant whitening smooth skin roll on की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। आज की वीडियो में मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर करूंगी। इसकी पूरी बॉटल मैंने यूज़ कर ली है और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आज सच में ये अनइवन स्किन को इवन कर देता है, whitening smooth skin roll on है या नहीं, क्या रिजल्ट इसके मुझे देखने को मिले हैं। तो अपना ऑनेस्ट रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगी। होप गाइज आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो गाइज अगर वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइज ये है Nivea deodorant whitening smooth skin roll on. अपने लोकल मार्केट स्टोर से मैंने इसे बाय किया है। इजीली आप लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाय कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आपको ये मिल जाएगा, अच्छे ऑफर्स पर मिल जाएगा। तो गाइज इसकी पूरी बॉटल मैंने ख़त्म कर दिया, जस्ट थोड़ा सा ही रह गया, फिर ही मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ। गाइज अगर आपकी अंडर आर्म्स की जो स्किन है ना वो काफ़ी ज़्यादा अनइवन है, मतलब काफ़ी ब्लैक ब्लैक स्किन है, या फिर आपको पसीने की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, आपको ऐसा फील होता है कि आपके अंडर आर्म से काफ़ी ज़्यादा पसीने की स्मेल आती है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। 48 आवर प्रोटेक्शन ये क्लेम करता है कि ये हमें 48 आवर जो स्मेल है ना, स्मेल से प्रोटेक्ट करेगा। बट गाइज 48 आवर्स का तो मैं नहीं कह सकती, बट कम से कम 3 से 4 घंटों के लिए तो पसीने की स्मेल आपके पास से बिल्कुल भी नहीं आएगी। आप जब भी आ, मतलब नहाते हो ना, नहा तो नहाने के बाद उसी वक्त आपको इसका यूज़ करना है। रोल ऑन ये बना हुआ है, जस्ट आपको अपने अंडर आर्म्स पर इसे यूज़ करना है। इसकी जो फ्रेगनेंस है ना वो काफ़ी ज़्यादा माइल्ड है। काफ़ी 3-4 घंटों के लिए तो ऐसा फील होता है कि हमारे पास से रोल ऑन की स्मेल आ रही है, पसीने की स्मेल नहीं आ रही है। 48 आवर्स का मैं नहीं कह सकती, इतने लॉन्ग टाइम तक तो ये नहीं आ, मतलब इतना इफ़ेक्टिव नहीं है कि 48 आवर्स तक आपको ये स्मेल से बचा कर रखेगा। समर में तो मतलब आपको इसे ज़रूर यूज़ करना चाहिए। 199 रुपीज़ इसका प्राइस है और ये कांच की बॉटल है। कांच की बॉटल में आपको ये रोल ऑन मिलेगा। बिल्कुल अंदर से लिक्विड वाइट कलर का ये इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल वाइट कलर की है। इस तरह की पैकेजिंग इसकी है। तो गाइज़ अगर आपकी अंडर आर्म्स की स्किन अनइवन होगी है ना, थोड़ी ब्लैक ब्लैक स्किन अगर आपकी होगी या वैक्सिंग ज़्यादा करवाने से, या फिर आप वीट का यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन थोड़ी ब्लैक होगी अंडर आर्म्स की, तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके रेगुलर यूज़ से ना आपकी अनइवन जो स्किन है वो इवन लगने लग जाएगी, मतलब कि आपकी स्किन बाकी स्किन के साथ बिल्कुल मैच होगी, बिल्कुल अलग नहीं लगेगी। अगर आपको अनइवन स्किन की प्रॉब्लम है तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टफुल है।
Price 199 रुपीज़ है और 50 एम एल गाइज हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। अगर आप दिन में दो से तीन बार इसका यूज़ करते हैं तो आराम से एक महीना या डेढ़ महीना आपका ये यूज़ हो जाएगा। इसकी फ्रेगनेंस इतनी ज़्यादा माइल्ड है, इतनी सॉफ्ट है, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बहुत ज़्यादा कोई आ, मतलब परफ्यूम या डिओड्रेंट का यूज़ किया है। बिल्कुल लाइट वेट इसकी स्मेल है। तो गाइज़ देखिए इस तरह का ये रोल ऑन है। जस्ट आपको इसे अपने अंडर आर्म्स पर इस तरह से रब करना है। अगर आप इस तरह से रब करेंगे ना, वो जो लिक्विड है, अंदर लिक्विड है, वो अपने आप ही बाहर आएगा। जस्ट आपको रोल ऑन करना है। कांच की इसकी बॉटल है, बहुत ध्यान से आप इसे अलमारी में रख सकते हैं। फ्रिज में आपको रखने की इसे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर में ही आपको इसे रखना है। अपनी अलमीरा में आप इसे रख सकते हैं। तो जब भी आप नहाते हैं उसके बाद आपको इसका यूज़ करना है। ये नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा पसीना आया हुआ है तो उसके ऊपर ही आप इसका यूज़ कर लीजिए। नहीं गाइज़, आप जब भी नहाकर बाहर आते हैं तब आपको इसका यूज़ करना है। मैन एंड वुमेन दोनों ही इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे इसे यूज़ करते हुए एक से डेढ़ महीना हो गया है, तो मुझे तो इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। अनइवन स्किन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टफुल है। तो आप, आपको ये वाइटनिंग इफेक्ट तो ज़रूर देगा। Skin smooth skin roll on है। आपकी जो स्किन है ना, अंडर आर्म्स की स्किन, उसे बिल्कुल स्मूथ बना देगा। मुझे इसके ओवरऑल रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं। गर्मियों में तो इसके रिज़ल्ट मुझे और भी ज़्यादा अच्छे लगे। अगर आप विंटर में इसका यूज़ करते हैं तो कम से कम आठ से नौ घंटे आपको ये प्रोटेक्ट करेगा स्मेल से। तो गाइज़ ईजिली आप लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाय कर सकते हैं। गाइज ज़ीरो परसेंट अल्कोहल, इसमें अल्कोहल बिल्कुल भी ऐड नहीं है। मुलेठी एक्सट्रैक्ट, मुलेठी के गुण हमें इसमें मिलेंगे। इवन टोन्ड अंडर आर्म्स, आपके अंडर आर्म्स की स्किन बिल्कुल इवन लगेगी, जैसे कि मैंने आपको बताया है। अगर वैक्सिंग या वीट का आप यूज़ करते हैं तो उसके रेगुलर यूज़ से हमारी जो अंडर आर्म्स की स्किन है ना, वो काफ़ी ज़्यादा अनइवन सी लगने लग जाती है। तो आप इसका यूज़ करके देखिए, फिफ्टीन डेज़ भी अगर आप इसका रेगुलर यूज़ कर लेंगे ना, आपको अपनी अंडर आर्म्स की स्किन इवन लगने लग जाएगी। होप गाइज आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर गाइज आपको ये वाली वीडियो मेरी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.